Hello everyone and welcome to the channel Golden Rules साल 2011 में अली सफन ने जूम नाम का एल्बम रिलीज किया इस एल्बम में कुल 12 गाने थे इस एल्बम को इंडिया के साथ साथ दुनिया भर में VRF Music ने रिलीज किया ये एल्बम रिलीज होते ही स्माश शेट हो गया खास कर इस एल्बम का टाइटल ट्राइक जूम अब रिलीज के 11 साल बाद अचानक से ये गाना इंस्टाग्राम या यूट्यूब पर वाइडल हो रहा है इस गाने पर बने रील्स और शॉट्स से सोशल मेडिया भरा पड़ा है मगर ये गाना 11 साल बाद दुबारा पॉब्लिक की नजर में कैसे आया और इसके क्या मिस्ट्री हैं आए हम जानते हैं बड़े से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो आपने इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है क्योंकि ऐसे ही informative वीडियो आपको इस चैनल पर देखने मिलेंगे 11 साल बाद जूम कहां से हाथ लगा जूम गाने के वाइरल होने के पीछे बड़ी interesting स्टोरी है November 2021 में सूपर 30 fame actress मुर्डाल ठाकु ने अपने Instagram handle से एक वीडियो शेयर किया ये वीडियो कतार की राजधानी दोहा का है अली जफर समित कई celebrities को कतार टूरीजम की तरफ से बुलाया गया था मुर्डाल ने जो वीडियो शेयर किया है इसमें breakfast table पर बैठे अली जफर जूम गाना गाते दिखाई दे रहे है ये वीडियो आया और खुब पसंद किया गया कुछ लोगों को ये गाना भी बहुत अच्छा लगा अचानक से गाने की YouTube व्योज में उच्छाल आ गया इसकी कुछी समय बाद अभीजित वागानी नाम के एक artist ने जूम गाने का remix क्रेयेट कर दिया जूम का वो R&B वर्जिन सोशल मीडिया पर आग की तरह फैल गया पिछले कुछ समय से इसी तरह के गाने काफी पसंद किये जा रहे हैं इसी वज़र से कई पुराने गानों का R&B के हिसाब से ही remix कर दिया जा रहा है अली जफर का जूम एक example है जूम सौंग को आम तोर पर एक romantic सौंग की तरह सुना जाता है मानो कोई शक्स अपने पसंदिदा शक्स के लिए वो गाना गा रहा हो मगर अली का ये album जूम पॉप और सूफी गानों का mix था जब जूम 2022 में रिल्स और शॉट्स में चाने लगा तब अली जफर ने एक tweet किया और एक video भी share किया इस video के साथ अली जफर लिखते है 11 साल पहले मैंने जूम नाम का एक गाना लिखा था ये गाना उस खुबसूरत चीज के बारे में बात करता है जिसे हम जीवन कहते हैं और ये जीवन कैसे हम सब के बीच बहकर हमें धागे की मोतियों की तरह पिरोता है आप सबको इस गाने पर पहले से भी ज्यादा जूमता देख मेरा भरोसा मजबूत होता है आपको बता देती हूँ कि अली जफर एक artist है acting करते हैं, गाना लिखते हैं, एक संगीत कार भी है painting भी करते हैं, काफी versatile personality I hope आपको यह information अच्छी लगी हूँ, तो इस वीडियो को like ज़रूर केजिए मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह की information के साथ Thank you so much